नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका डॉक्टर अजे बर्मा यूटूब चैनल पर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बिटामिनी कैप्शूल के बारे में इस कैप्शूल का जो कॉमनी उस है बो है अपने चेहरे पर फेरनेस लाना यानि कि अपना जो चेहरा है उसको ग आपको इस से कोई साइड एफेक्ट तो नहीं होंगे और आप इस कैप्शूल को कितने समय तक इस्तमाल कर सकते हैं यह सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा तो वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखे वीडियो थोड़ा सा भी इन तो आपको कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं जैसे कि आपकी स्किंडल हो जाती है कील मौहा से बगेर होते हैं और आपके बाल जड़ना स्टार्ट हो जाते हैं तो इस कंडिशन में आप समझ लीजिए कि आपके जो सरीर है उसके अंदर बिटामेनी की कमी हो चुकी है आपके जो बाल है जड़ना स्टार्ट हो जाते हैं जब इसकी पूर्ती हो जाएगी तो डैफिनेटल आपके बाल मजबूत होंगे कील मौहा से कम करता है इसकिन पर निखार आजाता है जैसा कि अब हमने बताए कि बिटामिन E की कमी से ही आपकी स्किन खराब होती है बाल आ जमजोर होती है तो आप बिटामिनी की पूरती होगी आपके सरीर में आपकी जो कोजिका है वो मजबूत होंगी तो आप काफी समय तक जिम कर पाएंगे यह वेनिफिट्स थे जो की बिटामिनी कैपसूल से हमें मिलते हैं यहाँ पर हम बात करेंगे बिटामिनी कैपसूल यानि कि EVION 400 के doses की जो की सबसे ज़्यादा important है यहाँ पर पिरती दिन आप एक capsule का इस्तमाल कर सकते हैं दो फैर में या फिर रात को सोते समय वो भी आपको खाना खाने के बाद ही इस tablet यानि कि capsule का इस्तमाल करना है या फिर आप अपने डॉक्टर की सला अनुसार ही इस capsule का इस्तमाल करें तो काफी अच्छा रहेगा कुछ लोग इसे बालों में और चेहरे पर उपर से लगाते हैं ये करना बिलकुल गलत है क्योंकि आपके सरीर के अंदर बिटा में नीकी कमी है तभी आपकी स्किन पर गलो नहीं आ रहा है स्किन डल है, कील मोहा से है और आपके बाल जड़ रहे है जब तक आप इसको अंदर से ठीक नहीं करेंगे तब तक आपकी जो ये प्रॉब्लम्स है वो ठीक नहीं होगी इसलिए आपको इसे बाहर से नहीं लगाना चाहिए आप इसको daily जैसा मैं आपको बता रहा हूँ daily एक capsule आप खाईए खाना खाने के बाद definitely आपके vitamin E की पूरती होगी तो आपकी जो skin है वो automatic glow करना start हो जाएगी और आपके बाल वगेरा जड़ना भी बंद हो जाएंगे यहाँ पर हम बात करें EV1-400 यानि की vitamin E से आपको क्या side effect हो सकते है तो यहाँ पर जो कुछ side effect है common side effect है आप जब इस tablet का overdose करते हैं या फिर लंबे समय तक इस्तमाल करते हैं तब यह side effect देखने के लिए मिलते हैं जैसे कि जी मचलाना, दस्ताना या फिर आपको आलस भी आ सकता है धुन्दला दिखाई देना जब आप इसका overdose करेंगे तो definitely आपको धुन्दला दिखाई देगा ही क्योंकि vitamin E जो है वो आपके सीधे आँको पर भी असर डालता है तो उस condition में आपको दुन्दला दिखाई दे सकता है सिरदर्द होना, यह कुछ side effect है जो कि अभी तक दिखे हैं जो भी Evion 400 का लंबे समय तक ही यूज करते हैं या फिर इस capsule का overdose करते हैं यहाँ पर side effect हमने clear किये अगर आप Evion 400 यानी की बिटामेन E capsule का इस्तमाल कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जैसी कि इसके साथ किसी भी अन्य दबा का सेवन नहीं करना है चाहे वो हॉम्योपेती हो, एलोपेती हो या फिर आयोरवे देखो आपको कोई भी दबाई इस capsule के साथ नहीं लेना है अगर आपके सरीर में खून की कमी है तब भी आप इस capsule का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए भही आपको सही तरीका बताएंगे धुमरपान या फिर सरापका सेबन ना करें ये आपके लिए काफी ज़्यादा खतरनाख हो सकता और काफी गंबीर side effect आपको देखने के लिए मिल सकते हैं आपको इन बातों का हमेशा ध्यान रखना है और एक बात और आप इस capsule को 15 दिन तक यूज करके देखिए अगर आपको benefit होता है तब ही आप इस capsule का continue एक महीने तक इस्तमाल करें अन्य था आप इस capsule को बंद कर दें अगर आपको कोई side effect होते हैं या फिर कोई benefit नहीं होता तो आप इस capsule को लेना बंद कर दें आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो informative लगा हो तो लाइक जरू कर देना चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को भी subscribe कर लिजे इस capsule से संबंदित जो भी जानकरी थी वो यहाँ पर हमने clear की यानि की आपकी जो भी doubts थे वो यहाँ पर clear हो गए होंगे इस वीडियो को देखने के बाद अगर फिर भी आपको कोई doubt है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं मिलते हैं next वीडियो में